हेलो डियर विलकम करता हूँ आप सभी को यूटूब चैनल लर्सिंग यान में और आज का वीडियो काफी संदार बोने बला है जो भी लोग एक कहते हैं कि क्या कोई समस्या है MP में जिसके कारण फर्स्ट यर और सकेंड यर का रिजल्ट नहीं दे रहा है तो इसी पर हम आप को आज doubt किलीर कर देंगे कि क्या अभी भी कोई समस्या है क्या अभी भी कोई problem के कारण जो है आप लोग का first year second year का रिजल्ट में जा रहा है बहुत सारे लोग ऐसे message कर रहे हैं कि पता ना रिजल्ट मेरा जो है आने ही वाला है ठीक है तो चलिए मैं हुडावल मिश्रा और आप लोग देख रहे हैं चैनल को नए है तो सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को दबा दीजे चलिए सुरू करते हैं सबसे पहली बात है कि आप लोग समझे है कि देखिए रिजल्ट ज चारी कर दिया जाता है बट हुए है कि आप लोगों को पता है कि पहले जो परोसेस चल रहा था वह प्रोसेस अचानक जह है रोक दिया गया था रिजल्ट को पहले एकजान हुए उसके तुरंत करने वाले थे internal mark डालने वाले थे वह internal mark अपने अपने college के student के नहीं डाल पाए जिसके वज़ाई से हुआ ये कि बहुत सारे student जो है ऐसे ही रह गए बहुत सारे college जो है online नहीं कर पाए जिसके कारण हुआ है कि engineering पर दान परा है इंटर्नल मार्क डालने के लिए तो अब वो इंटर्नल मार्क डला जा चुका है साथ फरवारी तक डेट था फिर भी बहुत समय एश्टरा हो गए आप 15 दिन लेकिन आपको एक बात समझना चाहिए मैं बार बार एक ही बात काता हूँ कि यह एक टेकनिकल प्रोसेस है यह सब इंटर्नल टेकनिकल प्रोसेस है और इन समय कुछ समय लगता है ऐसा नहीं है कि डालभात बनाए सबजी बनाए और सिधा जो है थोड़ा देर में जब मन तब खा लिजे ऐसा नहीं होता है result उहाँ पे सारा चीज complete है बस process है internal process चालू है internal process कहने का मतलब है कि सभी का result systematic किया जा रहा है अब माने गए हरवारी में काम होगा तो जैसे देखी रहा है कि 3rd year का हरवारी में result जारी किया गया बहुत सारे student का result नहीं दिखाया एन नेंबालों का बहुत सारे result जो है नहीं दिखाया गया तो फिर से result दिया गया तो ऐसे और tension बरता है student में कि मेरा result ना दिखा रहा है मेरा नहीं दिखा रहा तो इस कारण से result completed हो रहा है process में result त्यारी हो रहा है और जैसे ही result complete हो जाएगा एक दिन भी एश्टरा समय आप लोगा नहीं लिया जाएगा तो यह दिमाग में बैठाएगे कि आज हो गया आपका कितने 22 फरवारी हो गया ठीक है 22 फरवारी है तो ध्यान में रखिए कि आपके लास्ट तक इस फरवारी के लास्ट तक उमीद है result आने का या फिर result फरवारी के लास्ट में नहीं आएगा तो मार्च के एक दो तारीक दिन तारीक तक मतलब फर्ष्ट बीक तक आपके 100% आ जाएगा लेकिन ज्यादा उमीद रखिए कि फरवारी के लास्ट तक ही exam आ जाएगा result आ जाएगा और आप लोग इतना दिन जब सं संतोस कीजिए समस्य कुछ नहीं है बस result प्रोसेस में है त्यारी हो रहा है जैसे ही complete हो जाएगा first year second year दोनों का एक साथ जलने का उमीद है ठीक है तो यह सारा चीज़े है मैंने आपको बता दिया अब आपके मन में फिर भी कोई सवाल रहता है कि कव आएगा कव आएगा क्योंकि जब 10 महीना आप लोग वेट कर सकते हैं तो नहीं और कुछ दिन और वेट कर लिजिए गा तो क्या दिक्कत जाता है जब इतना दिन तो लेट होई गया तो 10 दिन और वेट कीजिए अपने माइंड को 10 दिन और मान कर चलिए कि यहां 10 दिन में आएगा क्या टेंसर लेने का है होता है टेकनिकल जो चीज समय पर अब कुछ लोग मेरे को गलत बोलते हैं कि आप तो बताये थे कि 10 से 15 फरवरी के वीच में आ जाएगा तो माइडियार हमने तो भी 10-15 फरवरी बताया था लेकिन जैसे ही कोट का ओडर आया था तो आप लोग को पता है कि पेप यार जी एनेम और एनेम के रिजल्ट डलने के बाद जब एनेम और जी एनेम ठाड़ यार का रिजल्ट डल गया तो उनके तरफ से एस्टेटमेंट है पेपर में कि एक सब्ता हमें आ जाएगा एक सब्ता छोड़ ये तीसरा सब्ता चल ला है कहां है तो जब सिख्षा चिक इनार्स का कोई भाग नहीं है तो फिर मेरे को एकजेटली कैसे पता हो जाएगा लेकिन मैं एक देखके बताता हूं कि हां कब तक आसकता है मैंने देखा कि साथ तक तो आउनलाइन ही होने वाला है तो कम से कम 10-15 फरवारी तक रिजल्ट आने की संभावन है जो नहीं आया तो 10-15 तक और मैंने बीच बीच में बात भी करते रहा काउंसिल में तो उनसे यही बताया जा रहा कि 10-15 दिन में रिजल्ट आपके आ जाएंगे तो मैंने आपको बता दिया अब आपके अंदर कोई हरवराहट नहीं होनी चाहिए जो काम कर रहे करिए पर यह जो कर रहे हरवराहए नहीं कि रिजल्ट कब आएगा रिजल्ट आना तय है कोई समस्याब नहीं है रिजल्ट पे रिजल्ट त्यार हो रहा है जै कैसे त्यार वजाएगा आ जाएगा ठीक है धन्यवाद